नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी ration card बनवाया हुआ है तो आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी लेकर हाजिर हो चुके हैं। दोस्तों, सरकार की तरफ से महिलाओं को बड़ी सौगात मिलने जा रही है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि दोस्तों, राशन में आपको गेहूं, चावल, चना इत्यादि दिया जाता है, लेकिन अब राशन के साथ 1 किलो देसी घी भी देने का ऐलान किया गया है। तो किन महिलाओं को यह लाभ मिलेगा और किन महिलाओं को नहीं दिया जाएगा, वह मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको सही समय पर सही सटीक जानकारी दी जाती है और विस्तार पूर्वक समझाया भी जाता है। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हाल ही में जो अपडेट जारी किया गया है उसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम आपको दे देते हैं। प्रदेश सरकार द्वारा ration card लाभार्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी जारी की गई है। दोस्तों, ration card लाभार्थियों को वर्ष 2022 में दो बड़े अपडेट व खुशखबरी जारी की गई है, जिसकी जानकारी हम आपको देने जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रदेश सरकार द्वारा ration card बनवा चुके महिलाएं, महिलाओं को मुफ्त में ही, फ्री में ही राशन दिया जा रहा है। साथ ही राशन के साथ-साथ और भी बड़े लाभ अब दिए जाएंगे। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ration card का यूज आप कई प्रकार से कर सकते हैं, कई जगहों पर आप कर सकते हैं। आईडी के रूप में भी आप इस ration card का इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं कि आधार कार्ड खो जाता है और उनका जो इमरजेंसी या फिर कोई ज़रूरी कार्य होता है वह रुक जाता है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपका आधार कार्ड खो जाता है तो आधार कार्ड की जगह आप ration card का भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि यह भी आपके लिए एक आईडी प्रूफ है। चलिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इस महीने सभी को फ्री में ही राशन दिया जा रहा है।
और राशन में तो आप सभी जानते होंगे क्या क्या चीज़ें मिल रही हैं। हालांकि दोस्तों हमें कमेंट आते हैं कि सर हमारे यहाँ पर ये चीज़ें नहीं मिल रही हैं, लेकिन ये दोस्तों रियल है जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में गेहूं, चना, तेल, नमक, चावल इत्यादि मुफ्त में ही दिया जा रहा है। आप किस राज्य से हैं, आपको यह राशन मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा, क्योंकि सरकार द्वारा यह राशन दोस्तों दिया जा रहा है। हो सकता है कि आपको सरकारी दुकान से यह ना मिल पा रहा हो या फिर डीलर आपको यह ना दे रहा हो, लेकिन दोस्तों यह रियल जानकारी है। गेहूं, चना, तेल, नमक और चावल इत्यादि सरकार की तरफ से गरीब व्यक्तियों के लिए भेजा गया है। और ration card लाभार्थियों को दोस्तों दो सौ पचास रुपये भी दिए जाएंगे, ऐसा भी सरकार द्वारा ऐलान किया गया है। अब यह लाभ दो सौ पचास रुपये किन महिलाओं को मिलेंगे, कैसे मिलेंगे, उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा और भी कई बड़ी योजनाएं हैं जो सरकार द्वारा शुरू की गई है, लेकिन इनका लाभ कब मिलेगा, किन व्यक्तियों को दिया जाएगा, यह जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने जा रही है। तो फटाफट से दोस्तों आप वीडियो लाइक कर दीजिए और चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आगे जानकारी प्राप्त करते हैं। दोस्तों सरकार की तरफ से अलग-अलग क्षेत्र में मजदूरों को, किसानों को, व्यापारियों को वर्ष 2022 की सौगात दी जा रही है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि कुछ दिनों पहले ही केंद्रीय वित्तीय निर्मला सीतारमन वित्तीय निर्मला सीतारमन जी द्वारा बजट 2022 पारित किया गया था, यानी कि निर्मला जी द्वारा बजट पारित किया गया था, जिसमें हर वर्ग के व्यक्तियों को ध्यान में रखा गया है और कई बड़ी घोषणाएं भी की गई हैं। दोस्तों हमने इसके लिए एक प्रॉपर वीडियो बनाई हुई है कि बजट में क्या-क्या पारित किया गया है, कितना बजट पारित किया गया है। वहीं दोस्तों जो श्रमिक हैं उनको उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा पाँच सौ पाँच सौ रुपये की घोषणा भी चार महीने के लिए की गई है, जिसका लाभ दो महीने का तो मिल चुका है और दो महीने का अब मही जो है मिलने जा रहा है। वह भी दोस्तों इकतीस मार्च से पहले ही आपको दूसरी किस्त भी सरकार की तरफ से जारी की जाएगी। सरकार द्वारा श्रमिकों का जो डाटा है, जो डेटा है, वह वेरीफाई किया जा रहा है और पता किया जा रहा है कि कौन पात्र है और कौन अपात्र है, क्योंकि पात्र व्यक्तियों ने भी और अपात्र व्यक्तियों ने भी ई श्रम कार्ड बनवाया हुआ है। वहीं दोस्तों, सरकार द्वारा ration card लाभार्थियों को भी वर्ष 2022 में तोहफा दिया जा रहा है। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि 80 करोड़ से भी ज़्यादा देश में ration card बन चुके हैं, जिसका लाभ महिलाओं को, व्यक्तियों को दिया जा रहा है। आप किस राज्य से हैं, हमें आप कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा, ताकि हम आप तक जानकारी पहुंचा सके कि आपके राज्य में कितना राशन और राशन में क्या-क्या चीज़ें दी जा रही है। दोस्तों, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के अंतर्गत, दोस्तों प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के अंतर्गत मुफ्त में ही राशन बांटा जा रहा है। जैसे कि हमने आपको बताया है कि राशन में कई प्रकार की सुविधाएं दी जा रही है, कई प्रकार के राशन दिए जा रहे हैं। और दोस्तों, यह लाभ 31 मार्च 2022 तक ही दिया जाएगा, यानी कि जो फ्री राशन दिया जा रहा है, फ्री राशन देने का जो ऐलान किया गया है वह 31 मार्च 2022 तक का ही है। हालांकि दोस्तों, इस पर आगे यानी कि इसकी डेट आगे बढ़ाने की ऐसी कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं की गई है जिसकी जानकारी हम आपको दे सकें। दोस्तों, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते हैं कि फ्री राशन देने की जो तिथि है 31 मार्च से आगे बढ़ाई जाएगी या फिर नहीं बढ़ाई जाएगी। अगर आगे बढ़ाई जाती है तो दोस्तों हम आपको इस चैनल के माध्यम से जानकारी जरूर देंगे। वही दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि भारत देश में हर राज्य सरकार द्वारा अलग-अलग स्तर पर राशन बांटा जाता है। किसी राज्य में कम राशन दिया जाता है तो किसी राज्य में कम राशन मुहैया कराया जाता है। जैसे कि एक बड़े राज्य में 250 रुपये की सब्सिडी राशन के साथ देने का भी ऐलान किया गया है। दोस्तों, यह दो सौ रुपये यानी कि 250 रुपये की सब्सिडी राशन के साथ किस राज्य में दी जाएगी, चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा भी हुआ है। यह ऐलान झारखंड के मुख्यमंत्री द्वारा किया गया है। यानी कि अगर आप झारखंड के निवासी हैं तो आपको भी 250 रुपये की सब्सिडी सरकार की तरफ से दी जाएगी, ऐसा सरकार द्वारा ऐलान किया गया है। इसके अंतर्गत दोस्तों, आने वाले जितने भी ration card धारक हैं, ration card महिलाएं हैं, उन सभी को लाभ दिया जाएगा। और अन्य राज्य में यह लाभ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर अपने राज्य का नाम बताइएगा, ताकि हम आपको बता सकें क्या आपके राज्य में भी 250 रुपये की व्यवस्था की गई है हर महीने देने की या फिर नहीं।
वही दोस्तों, 1 किलो देसी घी, जैसे कि आपने शुरुआत में फ़ोटो में लिखा हुआ देखा है, तो इसके बारे में भी यहाँ पर घोषणा जो की गई है उसके बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। तो दोस्तों, 1 किलो देसी घी देने की घोषणा भी की गई है और यह लाभ दोस्तों 5 साल तक का दिया जाएगा, ऐसा ऐलान किया गया है। यानी कि आपको हर महीने 1 किलो देसी घी भी दिया जाएगा। लेकिन यह दोस्तों कब मिलेगा उसके बारे में भी यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर बताया है कि यह लाभ तभी मिलेगा अगर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार आती है तो, यानी कि अगर उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी तभी आपको यह लाभ मिल सकेगा, क्योंकि यह ऐलान अखिलेश यादव द्वारा किया गया है। जी हाँ दोस्तों, समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने कहा है कि अगर समाजवादी पार्टी सत्ता में आती है तो सरकार आने वाले 5 साल लगातार 1 किलो देसी घी ration card के साथ देगी, यानी कि राशन के साथ लाभार्थियों को प्रति माह देगी। जिन महिलाओं का ration card बना हुआ है और अगर समाजवादी पार्टी की सरकार आ जाती है सत्ता में तो 1 किलो घी आपको मिल सकता है। दोस्तों, यह जो ऐलान किया गया है यह अखिलेश यादव द्वारा किया गया है। आपका क्या सुझाव है हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। क्या समाजवादी पार्टी की सरकार आएगी या फिर नहीं आएगी, अखिलेश की सरकार आएगी या नहीं आएगी, और अगर आती है तो क्या वह अपने वायदे पर खरा उतर सकते हैं, 1 किलो देसी घी हर महीने दे सकते हैं? आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा। कोई भी सवाल है सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवाल का जवाब दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर आप जरूर बताइएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों अभी आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को आप अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आपको मिल सके, क्योंकि चैनल के माध्यम से आपको किसी भी प्रकार का भ्रमित नहीं किया जाता है और सही सटीक जानकारी आपको दी जाती है। जो भी जानकारी दी जाएगी वह दोस्तों मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ही आपको दी जाएगी, मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक ही आप तक पहुँचा जाएगी। तो आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।